गहलोत सरकार के पूरे हो गए दो साल, सरकार का कार्यकाल कितना बेमिसाल, हर वर्ग की चिंता, हर तबके का ख्याल, विपक्ष क्यों उठा रहा मंशा पर सवाल, और सबसे बड़ा सवाल कि सरकार के दो साल कितने बेमिसाल। बिग फाइट में बहस आज इसी अहम मुद्दे पर, और बहस के लिए मौजूद है हमारे साथ खास मेहमान, चलिए उनसे रूबरू करा दें आपको। हमारे साथ है राजस्व मंत्री हरीश चौधरी जी, अल्पसंख्यक मामलात मंत्री शाले मोहम्मद जी हमारे साथ हैं, नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया जी हैं, बीजेपी विधायक रामलाल शर्मा जी हमारे साथ हैं, कांग्रेस विधायक रफीक खान जी हैं और साथ ही कांग्रेस विधायक राम नारायण मीणा जी भी हमारे साथ हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का Big Fight Live में। शुरुआत शाले मोहम्मद जी आपसे ही करते हैं। बेशक पिछले दो साल सरकार के लिए चुनौतीपूर्ण रहे हैं, लेकिन फिर भी सरकार की परफॉर्मेंस को आप किस तरह से देखते हैं?
आ, नमस्कार। मैं जिस प्रकार से Rajasthan की जनता ने दो साल पहले कांग्रेस की शासन सरकार बनाई मुख्यमंत्री ashok gehlot साहब के नेतृत्व में, जिस विश्वास और उम्मीद के साथ Rajasthan में सरकार बनाई थी, उसी विश्वास और उम्मीद को मुख्यमंत्री जी ने कायम रखा और उम्मीदों पर वो खरा उतरे। और तमाम जो आमजन के जो वादे थे, जो हमारी घोषणाएं थी, उन घोषणाओं को पूरा किया है। आज जिस प्रकार से जो हमारे 501 वादे थे, क्योंकि कोई भी सरकार बनती है तो जब जनता के सामने जाती है तो वो अपना घोषणा पत्र लेके जाते हैं कि हम फला फला काम पाँच साल के अंदर करेंगे।
हम्म
तो हमें इस बात की खुशी है कि आज 501 वादों में से 50 परसेंट वादे हमारे पूरे हो चुके हैं और 30 परसेंट वादे जो है पाइपलाइन में हैं।
हम्म
तो आज 80 परसेंट वादे दो साल के अंदर पूरा करना तो अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है। तो मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार से अंदर दो साल में Rajasthan की सरकार और मुख्यमंत्री ashok gehlot साहब के नेतृत्व में काम हुआ है, तो मैं समझता हूँ अपने आप में बहुत अच्छा काम हुआ है और अब पूरे Rajasthan के अंदर सरकार के कामकाज की सराहना हो रही है।
हम्म ठीक है, ठीक है, चलिए, आप मानते हैं अच्छा काम, बेहतरीन काम दो सालों में हुआ। हरीश जी, सरकार के दो साल के कार्यकाल को आप कैसे देखते हैं? विपक्ष तो सवाल उठा रहा है, लेकिन आपकी नजर में कैसे रहे दो साल?
एक बेहतरीन का कार्यकाल रहा है दो वर्षों के अंदर। हमारे विपक्षी आरोप लगाने के लिए आरोप लगा रहे हैं, पर उनको खुद को भी अच्छी तरह से पता है कि ये कार्यकाल बेहतरीन कार्यकाल रहा है।
हम्म
आचार संहिता, कोरोना, वित्तीय हालात, इन सब के बावजूद एक बेहतरीन कार्यकाल हम इन दो वर्षों को कह सकते हैं। उदाहरण के तौर पर हमारे विरोधी ये आरोप लगाते हैं कि क्राइम बढ़ा है, तो मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूँ, क्राइम नहीं बढ़ा है, क्राइम रजिस्ट्रेशन बढ़ा है।
हम्म
हम लोग आंकड़ों से घबराने वाले नहीं। अशोक गहलोत जी ने स्पष्ट तौर पर ये बात कही कि कोई भी विक्टिम हुई वो अपने वहाँ जाकर और एफआईआर दर्ज कर सकता है।
हम्म। हम्म।
आंकड़ों के खेल में नहीं उलझकर हम लोग जो हकीकत है उसको पर आकर और जो भी निस्तारण हो रहा है वो तीव्र गति से निस्तारण कर रहे हैं, इसलिए ये आंकड़े आ रहे हैं।
ठीक है हरीश जी, आंकड़ों का आपने उदाहरण दिया। गुलाबचंद कटारिया जी, देखिए सरकार अपनी उपलब्धियां बता रही है, दो साल पूरे हो चुके हैं और ऐसे साल तो खैर किसी सरकार को देखने को नहीं मिले हैं क्योंकि कोरोना काल था जिसने बहुत सारी चीजें हैं जो गड़बड़ा दी, ट्रैक से चीजें उतर गई। लेकिन आप इसे किस तरह से देखते हैं, क्योंकि विपक्ष तो ये मान रहा है कि कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन फिर भी क्या आप कुछ बेहतर देखते हैं इन दो सालों में सरकार की उपलब्धि?
देखो, निश्चित रूप से दो साल हुए हैं, इसको तो कोई ना नहीं कह सकता है।
हम्म।
निश्चित रूप से दो साल हुए हैं। मैं जो साले मोहम्मद जी ने कहा कि हमने इतने वादे पूरे कर दिए, मैं उनसे कृपा करके इतना पूछना चाहता हूँ कि आप ये जो दस दिन में कर्जा सभी प्रकार का माफ़ करने का जो बात कही है, कृपा करके आप इतना बता दो कि आपने सब प्रकार के कर्जे दस दिन में माफ़ हो गए क्या?
जी। हम्म। हम्म।
आपने एक कागज़ जरूर बना करके लोगों को दे दिया।
हम्म।
फिर आपने कहा था कि जितने बेरोजगार बच्चे हैं उन बच्चे बेरोजगार बच्चों को आप पैंतीस सौ रुपये का देंगे है।
हम्म।
कृपा करके मुझे इतना ही बता दो कि आपकी दो साल की सरकार में हमारी सरकार के बाद कितने बच्चों को आपने पैंतीस सौ रुपया दिया है, वो आंकड़ा बता दो तो आपकी ये उपलब्धि का आंकड़ा मान लूंगा।
हम्म।
आपने ये कहा था कि नहीं कहा था कि हम पाँच साल तक किसी प्रकार का बिजली का बिल नहीं बढ़ाएंगे। अब ईमानदारी से आप हरीश जी, मैं आप मंत्री महोदय, आप अपने 18 का बिल उठा लो और अपना आज 2020 का बिल उठा लो और एक आंख से देख करके मुझे जवाब दे दो कि वास्तव में ये जो बढ़ोतरी है ये नहीं बढ़ने का सबूत है या बेरहमी से ये मान को बढ़ाया।
हम्म। हम्म।
आपने कहा था, आपने कहा था कि हम जितने संविदा कर्मचारी हैं उन सबको रेगुलर करेंगे।
हम्म।
क्या राम धर्म से वो सब रेगुलर हो गए जिससे आपकी मांग पूरी हो गई? आपने बजट में कहा था कि एक लाख को नौकरी देंगे, क्या वास्तव में एक लाख लोगों को जो आपने घोषणा की, जिन पदों की घोषणा की, उनमें से कौन-कौन से में कौन-कौन से और कितने पद लगे, कृपा करके इतनी बता दो तो मुझे समझ में आएगा।
हम्म।
अभी हमारे हरीश जी कहते थे कि आंकड़ों में बढ़ना घटना, मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि अगर रेप का केस मेरे टाइम पे हुआ चाहे आज हुआ, कोई ना कर सकता है क्या?
हम्म।
मर्डर केस हुआ है, कोई ना कर सकता है क्या?
कोई लूट हुई है और ना कर सकता है क्या? कोई चोरी की घटना है ना कर सकता है? आईपीसी के सभी हेड में हमने प्रयत्न करके 21 परसेंट अपराध घटाए थे और आज की तारीख में दो साल में वो 21 प्लस 21 इसका 42 परसेंट अपराध बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है?
हम्म। गुल, बिल्कुल गुलाबचंद जी देखिए, गुलाबचंद जी
और महिला अपराध में आज की तारीख में 45 परसेंट Rajasthan जो मैंने चौथे नंबर।
ठीक है गुलाबचंद जी, बिल्कुल एक तरफ से आपने बताया कि ये ये सवाल विपक्ष उठा रहा है और धरातल पर ये पूरा होता नजर नहीं आ रहा, इसलिए विपक्ष कह रहा है, जबकि सत्ता पक्ष या सरकार की तरफ से मंत्रियों का यही कहना है कि ये सब चीजें पूरी हुई हैं। लेकिन अभी जिस तरह से आपने आंकड़ों का जिक्र किया, उनका कहना यह है कि पहले मामले दर्ज नहीं होते थे इसलिए आंकड़े नजर नहीं आते थे, अब दर्ज हो रहे हैं तो समझ में आ रहा है अपराध बढ़े नहीं है बल्कि रजिस्टर्ड हो रहे हैं। चलिए इस पर हम जवाब भी लेंगे, लेकिन रफीक खान जी का रुख कर लेते हैं। रफीक जी, अभी आपने सुना गुलाबचंद कटारिया जी ने एक के बाद एक कई सवाल उठाए और इसलिए विपक्ष सवाल उठा रहा है और इसलिए कह रहा है विपक्ष के इन दो सालों में कुछ नहीं हुआ। जरा इसका जवाब आप दे दीजिए रफीक जी।
गुलाब चंद जी, गुलाब चंद जी ने बहुत बहुत सीनियर मंत्री हैं गुलाब चंद जी, और ये लोन वाला मसला इन्होंने विधानसभा में भी उठाया और एक बार तो इन्होंने हद कर दी, स्टेटमेंट दे दिया कि मैं इस्तीफा दे दूंगा धारीवाल साहब के सामने कि मैं इस्तीफा दे दूंगा अगर मेरे इन्होंने अपने कार्यकाल में किसानों के लिए कमेंट किया जिसने आत्महत्या कर ली उसके लिए कि लोग फांसी पे झूल जाए तो मैं क्या करूं।
हम्म।
जब धारीवाल साहब ने कहा कि आपने ऐसे स्टेटमेंट दिया अपने कार्यकाल में, इन्होंने कहा कि मैंने दिया हो तो मैं इस्तीफा दे दूं। आप सब गवाह हो इस बात के, कोई इस्तीफा नहीं हुआ है, बातें ही हुई है खाली।
हम्म।
हमने चौदह हजार करोड़ रुपए के लोन माफ किए, चौदह हजार करोड़ रुपए के आठ हजार करोड़ तो इनके बकाया और छह हजार करोड़ रुपए हमने माफ किए, किसानों को लोन ऋण माफ करके दिया है। इनको बता दूं, ये आंकड़ा पूछना चाह रहे हैं, आंकड़ा बता रहा हूं, चौदह हजार करोड़ रुपए, आठ हजार करोड़ इनके बचे हुए, छह हजार करोड़ रुपए हमने जो हमने घोषणा की थी उसके मुताबिक माफ किए। इन्होंने घोषणा करी जाते जाते माफ रुपया नहीं किया।
हम्म। हम्म।
और मैं एक बात और बता दूं आपको, Rajasthan की रेवेन्यू पौने दो लाख करोड़, एक लाख उनतीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज था जब हमने सरकार छोड़ी थी 2013 में।
हम्म।
एक लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए और ले लिए इन्होंने लोन, Rajasthan को गर्त में बैठा दिया। तीन लाख नौ हजार करोड़ रुपए के कर्जे में छोड़ के गए ये। जिस स्टेट की रेवेन्यू तीन एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए हो, उस स्टेट के ऊपर अगर तीन लाख नौ हजार करोड़ का कर्जा छोड़ देवे तो स्टेट की क्या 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 हैसियत रहेगी स्टेट की।
हम्म।
उसके बावजूद हमने फाइनेंस मैनेज किया, उसके बावजूद हमने लोन माफ किए, उसके बावजूद हमने बेरोजगारों को भत्ता दिया, उसके बावजूद जो भत्ते जो बुजुर्ग आदमियों के लोगों के पेंशन के जो 500 रुपए मिलते थे उनको साढ़े सात सौ किया।
हम्म।
कोरोना टाइम पे चार चार महीने के पैसे दिए भत्ते के रूप में।
रफीक जी, फिर विपक्ष क्यों नहीं देख रहा है ये सब, क्यों नहीं मान रहा है ये सब?
आपको एक बात और बता दूं, राशन अनाज
ये अहम सवाल है। वापस आपके पास लौटेंगे सर, क्योंकि बहुत चीज, जो चीजें आपने बताई उसी पर हम रामलाल जी से भी जवाब ले लेते हैं।
विपक्ष देख रहा है, विपक्ष देख रहा है, मोदी जी तारीफ कर,
रामलाल जी, विपक्ष क्यों नहीं मान रहा है? आंकड़ों की बात आप कर रहे हैं, गुलाब चंद जी ने भी बहुत सारे सवाल उठाए, रफीक जी उसका जवाब दे रहे हैं कि हमने ये सब किया है, क्या धरातल पर नहीं हुआ है या फिर उसका कुछ सबूत नहीं मिला है? विपक्ष क्यों ये सवाल उठा रहा है?
श्वेता जी, मैं रफीक जी से पूछना चाहता हूँ, साले मोहम्मद जी भी बैठे हैं, हरीश जी भी पहुंचे हैं। मुझे एक चीज बता दो कि Rajasthan के अंदर दो साल के अंदर कृषि विपणन बोर्ड से एक किलोमीटर सड़क आपने बनाई हो तो वो मुझे बता दो कि किस स्थान पे बनी है।
हम्म
आपने घोषणा की थी कि विकास पथ बनाएंगे, Rajasthan में कितने विकास पथ बना दिए? आपने घोषणा की थी कि हमारे शासनकाल के अंदर जो 15 से 20 किलोमीटर प्रतिवर्ष मिसिंग सड़कें बना करती थी, दो साल के अंदर आपने मिसिंग सड़क एक किलोमीटर बनाई हो तो वो आप मुझे बता दो। और रफीक जी आप क्या कर रहे हो, पंद्रह हजार करोड़ रुपए का कर्जा छोड़ के गए थे 2008 के अंदर जब हमारी सरकार गई थी। साठ हजार करोड़ रुपए 2013 से लेकर 18 तक हमारी सरकार थी, तब बिजली कंपनियों को चुकाने का काम किया है, उसके बावजूद भी एक पैसा बिजली का नहीं बढ़ाया। और आज Rajasthan के अंदर जो बिल आ रहे हैं सरचार्ज के रूप में, अतिरिक्त चार्ज के रूप में, फ्यूल चार्ज के रूप में, जो आप
हम्म
बिजली कंपनियों को गर्त में छोड़ दिया, बिजली की बात मत करो।
लूट मचा रखी है ना Rajasthan के अंदर, लाखों रुपए की वीसीआर जो आप भरने का काम कर रहे हो ना, अरे सुनने की आदत रखो रफीक जी,
जो मॉडल आप ये लेके आए हो एलईडी लाइट वाला, जो
हम्म
रफीक जी सुनने की आदत रखो, मैंने आपकी पूरी बात सुनी है, सुनने की आदत रखो रफीक जी, सुनने की आदत रखो, मैंने पूरी बात सुनी है।
लाइट वाला मॉडल लेके आए हो, पूरी स्टेट में आपने पूरे छोटे छोटे बोर्डों को कर्जों कर्ज में तब्दील कर दिया।
आपने सारी योजनाएं, सारी योजनाओं को बंद करने का काम किया है।
आपको आप बोलो बोलो बोलो, एक एक बात को जवाब दूंगा थारी को, बोलो थे बोलो।
भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना को आपने बंद करने का काम किया है। दस हजार रुपए की सब्सिडी एग्रीकल्चर के अंदर दी जाती थी, उस योजना को बंद करने का काम किया है। अन्नपूर्णा रसोई योजना को बंद करने का काम किया है। अन्नपूर्णा दुग्ध योजना को बंद करने का काम किया है। स्टेट रोडों के ऊपर टोल हम फ्री करके गए थे प्राइवेट व्हीकल का, वो आपने वापस शुरू करने का काम किया है। काम कौन सा कर दिया आपने रफीका जी?
यानी रामलाल जी, रामलाल जी आप ये मान रहे हैं कि आपकी सरकार ने, रामलाल जी, रामलाल जी ठीक है, रामलाल जी
दो साल के अंदर बड़े बड़े अच्छे से होर्डिंग लगाओ, अपना प्रचार प्रसार करो और अपने नेताओं के गुणगान करो, इसके अलावा कोई काम नहीं किया आपने।
अच्छा इनको इनको क्या लेने दो मैडम, मैं मैं इनका जवाब दूंगा हर एक बात का, मैं मैं बताता हूं।
ठीक है, यानी आप ये कह रहे हैं कि ज्यादातर योजनाओं को, ठीक है ठीक है, शॉर्ट में दीजिएगा रफीक जी। हाँ जी
<laughs>
जी रफीक जी,
इंदिरा इंदिरा रसोई की भी बात कर लो यार, इंदिरा रसोई की भी बात कर लो, इंदिरा रसोई की भी बात कर लो, अन्नपूर्णा बंद करिए, ये बंद करिए, फालतू बातें करते हैं।
इंदिरा रसोई के अंदर दस परसेंट लोग भी नहीं पहुंच रहे आपकी इंदिरा रसोई के अंदर। कहां चला रहे हो इंदिरा रसोई? आप ये तो बता दो इंदिरा रसोई चल कहाँ रही है आपकी?
इंदिरा रसोई की जब उद्घाटन हो रहा था ना, तो रामलाल जी फीता काट रहे थे चौमू के अंदर।
कल के कल की मीडिया में जो खबर छपी है वो भी पढ़ लो आप। कुछ दिन, अरे कुछ दिन कुछ दिन अखबार भी पढ़ लिया करो।
किसका फीता काट रहे थे आप?
कल ही स्टोरी छपी है आपकी इंदिरा रसोई की, इंदिरा रसोई की कल ही खबर छपी है, कल ही खबर।
अजी इंदिरा रसोई जब चालू हो रही थी तो कौन सा फीतो काट रहा थे? अजी कौन सा फीतो काट रहा बता तो दो मने।
अरे मैं क्या कर रहा हूँ रफीक जी, कल खबर छपी है इंदिरा रसोई की हकीकत क्या है, दस परसेंट लोग भी नहीं पहुंच रहे खाना खाने के लिए।
आप चल रहे थे इसी फर्स्ट इंडिया चैनल पे श्वेता जी, इसी
मैं क्या कह रहा हूं, दस परसेंट लोग
बल्कि हाँ,
चैनल
भी
बल्कि
इंदिरा
नहीं कर रहे आपकी
रामलाल जी,
रसोई का
इंदिरा रसोई के अंदर।
रामलाल जी, अभी जिस तरह की कोरोना के बाद स्थिति हुई है, जो आंकड़े आए थे वो तो ये भी कहा गया कि ज्यादा लोग
शुभारंभ कर रहे थे ये, मैं देख रहा था लाइव इनको।
आप तो आप
इंदिरा रसोई
पहुंच रहे हैं।
तो मुझे ये बता दो, दो
हाँ,
अन्नपूर्णा, ये तो बोलो इंदिरा रसोई में खुद चालू करी है इस सरकार में।
साल में कोई फाउंडेशन किया क्या आपने? आपके पास फोटो हो तो बता दो, दो साल में एक भी फाउंडेशन किया हो।
हम्म
अभी बताता हूं, थे शांत रहो थोड़ा सा, सब बात बताऊं थाने।
आपने सिर्फ लोकार्पण किए हैं, लोकार्पण जो हमारे शासनकाल के अंदर योजनाएं पूरी हुई है उनके लोकार्पण।
हम्म ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है। रामनारायण मीणा जी का रुख कर लेते हैं, कांग्रेस विधायक हमारे साथ बने हुए। रामनारायण जी, उपलब्धियां तो लगातार बताई जा रही है, दो साल में बहुत कुछ किया है, चुनौतियां बड़ी थी, ये सबने देखा है कि सरकार के लिए थी, कई जगह सरकार ने बहुत बेहतर काम भी किया है इसे लेकर, लेकिन इन उपलब्धियों के इतर विपक्ष जिस तरह से लगातार आरोप लगा रहा है, लगातार सवाल उठा रहा है, इसका क्या जवाब?
देखिए श्वेता जी, ये कर्जा, ये बात तो काम कराओगे कर्जा भी होगा चुकाएंगे भी सही है, बात सही है कि बीजेपी के टाइम पे कर्जा ज्यादा हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म
लेकिन सबसे बड़ी बात है, इस सरकार ने जीरो टॉलरेंस पे काम किया है।
हम्म
ये बहुत बहुत धन्यवाद की पात्र है सरकार के, इन्होंने करप्शन से बिल्कुल दूर रखा।
फिर भरत सिंह जी चिट्ठी क्या कर रही है?
और जो बिजली घर बेचे जा रहे थे, थर्मल बेचे जा रहे थे, रोडवेज को बेचा जा रहा था, जो बीजेपी सरकार के प्लान थे उनको इन्होंने रोका है। आज बाड़मेर की रिफाइनरी के मामले में खुद मुख्यमंत्री जी चिंतित है, मंत्रिमंडल चिंतित है, पूरा Rajasthan चिंतित है कि जल्दी से उसका रेवेन्यू कैसे आए।
हम्म
काम तो अच्छे हुए हैं। और जहां तक अभी माननीय गुलाब चंद जी ने कहा पुलिस केसेस की बात है, तो गुलाब चंद जी के टाइम पे ही इस तरह से को वो जांच में डाला जाता था, जबकि हमारी सीआरपीसी साहब कहती है कि उसको एकदम केस रजिस्टर होना चाहिए।
हम्म हम्म
तो इन्होंने जो परिपाटी डाली थी उस परिपाटी से इतर अब ये सरकार कहती है कि सीधा केस रजिस्टर करिए, तो सीधा केस रजिस्टर करोगे तो केसेस की संख्या बढ़ेगी।
हम्म
तो पिछली सरकार के टाइम पे जिस तरह से उस चीजों को छुपाया गया था, ये सरकार नहीं छुपा रही है और बिल्कुल पारदर्शिता से काम कर रही है।
यानी आप कह रहे हैं कि पिछली सरकार में भी क्राइम बहुत ज्यादा थे, लेकिन क्राइम को छुपाया गया, रजिस्टर्ड नहीं हुए इसलिए आंकड़े कम थे।
इसके लिए ज्यादा क्राइम को छुपाया गया। बिल्कुल बिल्कुल श्वेता जी, ये।
ठीक है, गुलाबचंद जी से इसका जवाब ले लेते हैं। गुलाबचंद कटारिया जी, इसका जवाब बस दे दीजिए सर, इसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। गुलाबचंद जी, ये पिछली सरकार पर सवाल उठा रहे हैं कि वैसे ही क्राइम होता था, ज्यादा होता था, रजिस्टर्ड नहीं होते थे तो आंकड़े कम है।
मैं इनसे निवेदन कर,
जी गुलाबचंद जी।
मैं सोच मैं सोचता हूँ इनसे निवेदन करता हूँ, केवल बात कहने से नहीं चलेगा।
जी। हम्म
नेशनल क्राइम रिपोर्ट तो मेरे द्वारा नहीं होती है, नेशनल क्राइम रिपोर्ट तो सारे प्रदेशों से जाती है और नेशनल क्राइम की रिपोर्ट के आधार पर Rajasthan अब महिला अपराध की दृष्टि से हिंदुस्तान का टॉप हुआ कि नहीं हुआ, ये इनको समझने आना चाहिए।
हम्म हम्म
ये टॉप हुए कि नहीं हुए इसके बारे में ये समझा दे मुझे।
हम्म
मैं सोचता हूँ कि ये क्राइम के रजिस्टर्ड होना ये जो गंभीरतम अपराध होता है उसको कोई सरकार किसी भी समय में उसको ना नहीं कह सकती कि ये अपराध हम रजिस्टर नहीं। मैं इनको चुनौती ये दे रहा हूं कि आईपीसी के जितने हेड हैं उन सब हेड की तुलना आप करो और उसके आधार पर आपको लगेगा।
जी।
जैसा ये कह रहा भ्रष्टाचार के बारे में, इससे बड़ा सबूत क्या होगा भ्रष्टाचार का कि कल ही उन भ्रष्टाचारियों को जिनके खिलाफ एसीबी ने केस बना करके स्वीकृति के लिए इनके पास प्रस्ताव भेजा था, उसको एक कलम से उन सबको उन्होंने डिनाई करके रद्दी की टोकरी में फेंक दिया।
हम्म। हम्म।
क्या इस प्रकार से भ्रष्टाचार रुकेगा क्या?
हम्म।
कितनी मेहनत के बाद एसीबी केस बनाता है और बनाने के बाद उसका परिणाम आकर सरकार से स्वीकृति चाहता है। उस स्वीकृति पर अभी कल ही इन्होंने दो साल की सालगिरह में उन सारे केसेस को दफन किया कि नहीं किया। ये भ्रष्टाचार मिटाने का तरीका है क्या?
हम्म।
भाषण दो, बातें करो, ये हो सकता है आप कुछ बोलो मैं कुछ बोलूं। मैं इनसे एक पूछना चाहता हूं कि दो साल में आपको कोई ऐसा काम याद हो जो आपने बजट में घोषणा की हो और दिखने लायक काम हुआ हो, वो Rajasthan के किसी भी एरिया में हुआ हो, तो उसका नाम बता दो तो मैं इनकी बात को मान लूंगा।
हम्म। ठीक है, ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि एक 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 करके उन उन चीजों को, उन उपलब्धियों को बता दिया जाए, लेकिन ठीक है सर, इसका भी हम जवाब लेंगे। लेकिन उससे पहले शाले मोहम्मद साहब, दो साल के कार्यकाल में आपने कहा कि सरकार की बड़ी उपलब्धियां थी, बहुत काम किए हैं, लेकिन आप कौन सी बड़ी उपलब्धि मानते हैं और क्यों मानते हैं? आप जरा एक बता दीजिए, क्योंकि कैबिनेट मिनिस्टर है आप, विपक्ष तो सवाल उठा रहा है।
देखो, सरकार अभी आपने देखा होगा कि पूरी दुनिया के अंदर कोरोना काल भी था, महामारी पूरी दुनिया और देश के अंदर फैली हुई थी, Rajasthan में भी लॉकडाउन था, तमाम परिस्थितियां अलग थी कि हर व्यक्ति को बचाना और आमजन की सेवा करना बहुत बड़ी चुनौती थी। और इस इस कोरोना काल के अंदर जो मुख्यमंत्री ashok gehlot साहब ने काम किया कि आमजन को बचाए भी, जो तमाम लोग श्रमिक थे, बाहर से आए, Rajasthan के लोग भी थे, उन सबको अपने स्टेटों में भेजना, वापस लेके आना, उनके हेल्पलाइन जो वन एट वन पे उन्होंने शुरुआत की, आमजन से सरकार हम जुड़ी रही और कोई व्यक्ति Rajasthan के अंदर भूखा नहीं सोए, तो उसके लिए मुख्यमंत्री ने जो कमिटमेंट किया था, तो तमाम जो काम चिकित्सा व्यवस्था, जब कोरोना शुरू हुआ उस समय जांचें भी नहीं होती, लोगों में बहुत बड़ा भय भी था, तो लोगों को बचाना बहुत बड़ी चुनौती थी।
हम्म।
और जो मुख्यमंत्री जी ने काम किया उसकी सराहना दुनिया के अंदर भी हुई, भीलवाड़ा मॉडल की, और देश के प्रधानमंत्री को कहना पड़ा कि Rajasthan के मुख्यमंत्री जो काम कर रहे हैं उसी तरह दूसरे स्टेट के मुख्यमंत्री भी काम करें।
हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार से चिकित्सा के क्षेत्र में और कोरोना काल के अंदर मुख्यमंत्री जी ने जो काम किया है अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि भी है। और उसके बाद में किसानों का कर्जा माफ़ हो और सरकार ने जब मुख्यमंत्री जी दूसरी बार बने थे तब उन्होंने ऐलान किया था कि पाँच साल तक किसानों की बिजली का रेट नहीं बढ़ाएंगे और वापस राहुल गांधी जी की जनसभा के अंदर कहा कि जब तक हमारी सरकार है तो पाँच साल तक बिजली के दर नहीं बढ़ेंगे।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ ये किसानों के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया और आज पाँच साल तक किसानों का कोई दो साल में बिल बढ़ाए नहीं गए हैं और कर्जा बहुत बड़ा माफ़ भी किया है।
ठीक है, ठीक है, यानी दो साल तो बेमिसाल रहे, लेकिन ये ये अहम उपलब्धि आप इसे मानते हैं। लेकिन हरीश जी, विपक्ष सरकार को हर मोर्चे पर फेल बताने पर तुला हुआ, हर मोर्चे पर फेल, यानी उनका कहना है कि सीधे तौर पर आप या तो उपलब्धियां बताइए क्या किया है, क्योंकि हर एक जिस बात पर आप उपलब्धि बोल रहे हैं वो उसे फेल करार दे रहे हैं। अब क्या कहेंगे इस पर सर हरीश जी?
आज तक Rajasthan के इतिहास के अंदर इतने बीस लाख बीस दशमलव पाँच लाख किसानों को जो Rajasthan सरकार के अंतर्गत आने वाली वित्तीय संस्थाएं थी उनके मार्फत से जितना ऋण लिया हुआ था वो ऋण माफी हुई है।
हम्म।
सात हजार छह सौ बानवे करोड़ आज से पहले इतिहास में कभी हुआ?
हम्म।
विपक्ष के नैतिक अधिकार ही नहीं बनता है।
हम्म।
जिस क्षेत्र के अंदर उन्होंने उनको जब अवसर मिला कुछ कार्य नहीं करा, हाँ जनता पूछ सकती है, जनता को अधिकार है।
हम्म।
पर यह चाहे इसके अंदर हो चाहे हम लोग वो बात करते हैं कि बेरोजगारी भत्ता, आज बेरोजगारी भत्ता दो लाख बेरोजगार शिक्षित नौजवानों को हम लोग दे रहे हैं, लगभग <coughs> पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपए से <coughs> ज़्यादा ये बेरोजगारी भत्ता हम लोग दे चुके हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है हरीश, यानी आप ये मान रहे हैं कि विपक्ष को सवाल करने का हक नहीं है क्योंकि आप जनता सवाल कर सकती है, लेकिन जो वादे किए गए वो पूरे किए गए। बहरहाल 501 वादों में से दो सौ बावन वादे पूरे किए सरकार कह रही है। दो साल में ही, आने वाले तीन साल में भी बहुत कुछ करना है विपक्ष, लेकिन इसे नहीं मान रहा है। चर्चा इस पर हम जारी रखेंगे कि आखिर कितने बेमिसाल सरकार के दो साल रहे हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। तो सरकार के दो साल कितने बेमिसाल रहे, इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं। बेहद खास मेहमान हमारे साथ लगातार मौजूद हैं और चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। रफीक खान जी, देखिए सवाल बिल्कुल विपक्ष उठाएगा, उसका जवाब भी आपको देना है, लेकिन विपक्ष की भूमिका इन दो सालों में कैसी रही, कितना साथ कितना सपोर्ट मिला विपक्ष के तौर पर?
देखिए, विपक्ष की भूमिका, विपक्ष की विपक्ष की भूमिका बिल्कुल नकारात्मक रही। इनको ये चाहिए कि जो जो काम सरकार के होते जा रहे हैं, जो काम सरकार अचीव कर रही है, जो काम, एक बात को तो इनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि सरकार बनते ही हमने अपने घोषणा पत्र को, अपने मैनिफेस्टो को सरकार के कार्य प्रणाली का अंग बना लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनको इस बात की दाद देनी चाहिए कि वाकई हमारी नीयत ये है कि हम जो कह रहे हैं वो हम करना चाह रहे हैं।
हम्म।
घोषणा पत्र को सरकार की कार्यप्रणाली का अंग बनाने का मतलब यह है कि हम वो सारे काम करना चाहते हैं।
हम्म।
और जो काम हमने अचीव किए हैं वो एक साल में अचीव किए हैं। एक साल तो आप सबको मालूम है, फरवरी में तो ये पहले तो वहाँ ट्रंप की चंपी में मस्त हो गए तो कोरोना की परवाह नहीं करी, और कोरोना का इतना पूरे देश में इतना आतंक रहा, हमारी केंद्र सरकार की लापरवाही रही कि कोरोना को टाइम रहते भांप नहीं पाए और उसके उससे रिलेटेड जरूरी एक्शन नहीं ले सके।
हम्म हम्म
लेकिन जो काम हमने अचीव किया वो उससे पहले अचीव कर लिया। तो ये एक बहुत बड़ी सफलता है कि सरकार घोषणा पत्र के 50 परसेंट से भी ज्यादा कामों को पहले साल में पूरा कर दे, इससे ज्यादा बड़ी बात कुछ नहीं हो सकती जो इनको सबको अप्रिशिएट करनी चाहिए।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है रामलाल जी रामलाल जी जो अभी रफीक जी ने कहा कि इसे कम से कम अप्रिशिएट करना चाहिए कि दो सौ बावन काम जो वादे थे वो पूरे कर लिए 501 में से।
जो काम नहीं हुए हैं हमारी मंशा।
कुछ को तो आप मानते होंगे कि चलिए सरकार ने ये बेहतर किया, ये ठीक था, ज्यादातर नहीं आप लोग के हिसाब से थे, कुछ तो होगा ऐसा।
देखिए श्वेता जी श्वेता जी सबसे पहले तो मैं रफीक भाई से ये कहूंगा कि रफीक भाई दो सौ बावन आपने जो घोषणा पत्र के बिंदु थे उनकी सूची तो एक बार सार्वजनिक कर दो कि आपने दो सौ बावन इन इन घोषणाओं को हमने पूरा किया।
हाँ। कौन से काम किए? हाँ।
एक दूसरा रफीक भाई आप मुझे बता दो, पिछले आठ महीने से आपका खाद्य सुरक्षा का पोर्टल सरकार ने बंद कर रखा है कि नहीं कर रखा?
श्वेता जी मेरे को बोलने देते अभी ये चुप हो जाते।
हम्म
मेरी बात सुन लो पहले, मैंने आपकी पूरी बात सुनी है। पिछले आठ महीने से खाद्य सुरक्षा का पोर्टल सरकार ने बंद कर रखा है या नहीं कर रखा है? एक गरीब आदमी खाद्य सुरक्षा में अपना नाम नहीं जुड़ा सकता।
खाद्य सुरक्षा का पोर्टल के लिए मत बोलो,
हम्म
अरे हम मैं बोलूंगा,
बावन लाख लोगों के लिए
हम्म
मैं बोलूंगा, क्यों नहीं बोलूंगा?
रिफ्यूज कर दिया आपने।
आपने बंद कर रखा है, आपने पोर्टल बंद कर रखा है, काहे का आप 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 एक मुट्ठी अनाज नहीं दे सकते किसी को।
सुरक्षा खाद्य सामग्री की, खाद्य सुरक्षा के पोर्टल के लिए मत बोलो मेरे भाई, खाद्य सुरक्षा के पोर्टल के लिए मत बोलो।
आप एक किलोमीटर सड़क बढ़ाई नहीं, बेचारे गरीब आदमियों को मरने के लिए आपने छोड़ दिया।
बावन लाख लोगों को राशन देने से मना कर दिया केंद्र सरकार ने। राज्य सरकार ने अपनी जेब से पैसा देके खाद्य सामग्री दी है, वापस नहीं लिए, राशन वापस नहीं लिए, कैंसिल नहीं किए,
भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना आपने बंद कर रखी है। आपके मंत्री आपके भ्रष्टाचार की पोल खोल रहे हैं, आपके मंत्री आपके भ्रष्टाचार की पोल खोल रहे हैं।
हम्म
अपनी जेब से बावन लाख लोगों को राशन दिया है मेरे भाई।
बारह तारीख को ही भरत सिंह जी ने एक लेटर लिखा है कि Rajasthan में किस तरीके से भ्रष्टाचार की गंगा बह रही है, उसको तो बंद कर दो पहले।
कोई बात तो सही बोलो यार, कोई तो सच्चाई बोलो।
सच्चाई बोल रहा हूं ना, आपके मंत्री ने आपके मंत्री ने लेटर लिखा, वही बात कर रहा हूं ना।
अन्नपूर्णा की बात करते हो, इंदिरा रसोई खुद ओपन करते हो, बोलते नहीं हो। कुछ तो सही बोलो मेरे दोस्त, मेरे भाई।
आपके विधायक जो बोल रहे हैं वही बात कर रहा हूं ना। आपके पृथ्वीराज मीणा ने कहा है कि एक फूटी कौड़ी का विकास नहीं हुआ, वही बात तो मैं कर रहा हूं ना।
अच्छी प्रतिस्पर्धा की राजनीति करो, प्रतिस्पर्धा की राजनीति करो, विपक्ष की भूमिका निभाओ, जो बात नहीं हुई वो बोलो,
आपके मलिंगा ने कहा कि पुलिस लूट मचा रही है, वही बात तो कह रहा हूं ना। Rajasthan के अंदर
यानी यानी
लेकिन जो हुई उसको तो हामी भरो मेरे भाई।
अधिकारियों के ऊपर खनन माफियाओं के जो हमले हो रहे हैं, वही बात तो मैं बता रहा हूं ना।
<coughs> बावन लाख
उपखंड अधिकारी के ऊपर हमले हो, वही बात तो बता रहा हूं ना।
ठीक है, और ठीक है, यही सवाल,
लोगों को केंद्र सरकार ने राशन देने से मना
श्यामनगर थाने के अंदर एक
यही यही रामलाल जी,
कर दिया।
महिला न्याय
ये अशोक
रामलाल
पाने के
गहलोत जी
जी यही
लिए जिंदी
की सरकार है,
बात गुलाब चंद कटारिया
जल जाए,
उनका
जी ने भी कही।
यही तो मैं बता रहा हूं ना आपकी
संवेदनशील
ठीक है रफीक जी एक मिनट,
सरकार की उपलब्धि।
संवेदनशीलता के साथ में
आपके सरकार की उपलब्धि
ठीक है,
सभी लोगों को अपना जेब से पैसे दे के
बता रहा हूं।
चलिए ठीक
दिया।
श्यामनगर थाने में
इनसे
है रफीक जी,
एक महिला
मैं पूछता हूं
रामलाल जी,
को न्याय नहीं
कि मना किया कि नहीं किया?
रामलाल जी जरा शांत, चलिए चलिए गुलाब गुलाब चंद कटारिया जी से भी इसका जवाब ले लेते हैं।
मिले, वो जिंदा जल जाए, यह आपकी सरकार की उपलब्धि।
गुलाब चंद जी, आपने आज ही कहा, देखिए बहुत सारे सवाल तो आपने उठाए चर्चा के दौरान भी और इससे पहले भी फर्स्ट इंडिया से बातचीत में, लेकिन गुलाब चंद जी आपने कहा कि सबसे ज्यादा जो नेगेटिव नजर आया वो ये कि कानून व्यवस्था पूरी तरह से चरमराई हुई है, अधिकारी सुन नहीं रहे सरकार की, कई ऐसे आपने आरोप लगाए हैं, लेकिन मंत्री हो, नेता हो, विधायक हो, दो साल की उपलब्धियों में वो कह रहे हैं कि काम इसलिए हो पाया क्योंकि सब साथ होकर काम कर रहे थे।
बावन लाख लोगों को देने।
श्वेता जी, मैं आपसे और इन सभी माननीय जो मंत्री और सदस्य बैठे हैं उनसे विनम्र प्रार्थना करना चाहता हूँ कि आपके दो साल की इतनी बड़ी उपलब्धियां हैं, तो अभी जो ढाई करोड़ लोगों ने न, पंचायत में जो आपको वोट किया उसको तो देख लेते कृपा करके।
जी। हम्म हम्म
21 जिला प्रमुख में से 5 जिला प्रमुख बना पाए, जनता ने आपको ढाई करोड़ लोगों ने मतदान किया है, वो आपके लिए आईना दिखाने के लिए पर्याप्त है।
हम्म हम्म
आप एक बहाना ले रहे हो, 50 नगर पालिकाओं में हम नंबर 1 पे रहे, आप नंबर 3 पे रहे, मैं इसको स्वीकार करता हूँ, हम नंबर 3 पे रहे, लेकिन आपको जो आपको जो 619 सीटें मिली वो टोटल 1775 में से केवल 35% है।
हम्म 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 हम्म
और ये भी आपने वार्ड कैसे बनाए, जहाँ मुस्लिम आबादी है वहाँ 300 और 350 को वार्ड बनाकर संख्या बढ़ाई, और जहाँ हिंदू आबादी वहाँ 1500 से लेकर 2000 की आबादी की। हमने कागज़ दे दे के थक गए आपके कलेक्टर को, लेकिन आपने उन वार्डों की रचना को भी ठीक बनाना नहीं।
हम्म हम्म
तो आप ये जिस ढंग से काम कर रहे हो, जनता ने आपको आईना दिखाया है।
हम्म
और मैं प्रार्थना करना चाहता हूँ इन बंधुओं से कि वास्तव में प्रधानमंत्री जी ने आपको ये जो 9-10 महीने का मुफ्त राशन उपलब्ध कराने के लिए फ्री राशन दिया कि नहीं दिया।
जी।
आप कहते हो हमने कोरोना में अच्छा प्रबंध किया, बहुत बढ़िया बात है।
हम्म
पहले हम दूसरे और तीसरे नंबर पे रिकवरी में, अब हम दसवें नंबर पर रिकवरी में पहुंच गए, इसी को अच्छा कहते हैं अपन।
हम्म
और अभी जो कोटा की घटना हुई है, ये घटना पहले भी हो चुकी थी, पिछले साल भी, तब भी आपने एक कमेटी बनाई थी और उस कमेटी के द्वारा आपने आज दिन तक नहीं देखा कि उसमें दोषी है कौन है।
हम्म हम्म
अब आपने नई फिर कमेटी बनाते हो, तो वास्तव में ये जो काम करने का जो तरीका पब्लिक के सामने जाना चाहिए था वो आप नहीं गए, कृपा करके।
हम्म हम्म हम्म
और अभी हमारे मंत्री, कृषि मंत्री जी कह रहे थे कि हमने इतने बच्चों को रोजगार, अरे भैया आपका घोषणा पत्र की लाइन पढ़ो, वो सारे बच्चे या तो नौकरी देंगे या उनको पैंतीस सौ रुपया वजीफा देंगे, भत्ता देंगे।
जी। हम्म
वो सैंतीस है ना, वो सत्ताईस लाख लोग भर्ती आज की तारीख में एम्प्लॉयमेंट में रजिस्टर्ड है। और आपने जो दिया है वो विधानसभा के क्वेश्चन में मेरे को दिया है कि अब तक Rajasthan में एक लाख साठ हजार बच्चों को ये बेकारी भत्ता मिलता है, उसमें से पिचासी हजार वसुंधरा जी के टाइम पर जो भत्ता मिलता था वो भी सम्मिलित है। इसका मतलब मेरे क्वेश्चन के जवाब तक आपने पिचहत्तर हजार लोगों को, नए बच्चों को बेरोजगारी भत्ता दे।
हम्म
ये आंकड़ों के जाल में मत फंसो। मैं सोचता हूँ जिस प्रकार का उत्तर बना रहे हो, केवल अपनी अपनी पार्टी को देखने का चश्मा चढ़ाकर Rajasthan का भला नहीं होगा।
ठीक है। हम्म
सच्चाई को स्वीकार करने की कोशिश करो, उसमें सुधार करने का प्रयत्न करो। केवल मैं और तू करने के आधार पर आप और मेरी पार्टी का भला हो सकता है, पर Rajasthan की सात करोड़ जनता का भला नहीं हो सकता है।
ठीक है, बिल्कुल गुलाबचंद जी, यानी आप ये कह रहे हैं कि जो कहा जा रहा है जमीनी स्तर पर वो इंप्लीमेंट होना चाहिए और जब इंप्लीमेंट होगा तभी उपलब्धि में ये काउंट होगा।
जनता आज त्राही त्राही कर रही है, उसको समझने का प्रयास करो।
ठीक है, ये आपने बात कही। लेकिन शाले साहब, विपक्ष सरकार के कार्यकाल को विफल लगातार बता रहा है। देखिए अलग अलग उदाहरण के साथ यहाँ पर रामलाल जी भी कह रहे हैं, गुलाबचंद कटारिया जी को भी आपने सुना।
क्या कहेंगे इस पर?
देखो, विपक्ष बताने के लिए तो कुछ भी बता दे, पर मुझे तो Rajasthan में कहीं विपक्ष दिखा नहीं, आम जन की समस्या दिखता कहीं दिखा नहीं, कहीं कहीं विपक्ष कहीं समस्या उठा रहा है।
हम्म।
ये खुद तो हर जगह अपनी डबली अलग बजा रहे हैं, सात आठ तो मुख्यमंत्री बन के बैठे हैं, कहीं विपक्ष आम जन के लिए तो कोई बात करता नहीं है, और अपने हित के लिए बात करे वो अलग बात है।
हम्म।
मुझे कहीं नहीं लगता कि Rajasthan में विपक्ष नाम की कोई चीज़ है, विपक्ष कहीं आम जन की कोई समस्या उठा रहा हो। सिर्फ मुख्यमंत्री जी जिस प्रकार जो अच्छे फैसले ले रहे हैं ले रहे हैं वो फैसले उनको पच नहीं रहे हैं, इसलिए उनको ये दर्द हो रहा है कि यह सरकार अच्छा काम क्यों कर रही है।
हम्म हम्म हम्म।
विपक्ष को चाहिए कि वो अपनी भूमिका निभाए, आम जन की जो विपक्ष का जो एक होता है वो विपक्ष अपना काम करे तो सरकार और बेहतर सुझाव देगी तो सरकार और बेहतर काम कर सकती है।
ठीक है, इसी पर एक रिएक्शन रामलाल जी, विपक्ष नाम की कोई चीज नजर नहीं आती है।
श्वेता जी श्वेता जी, सबसे पहले तो साले मोहम्मद जी, जब ये माननीय मुख्यमंत्री महोदय इतना बेहतरीन काम कर रहे हैं तो मुझे एक चीज बता दो कि जब 98 के अंदर एक सौ छप्पन आए थे तो वो 2003 में छप्पन कैसे रह गए?
हाँ,
जब 2008 के अंदर आपकी सरकार बनी तो 2013 के अंदर इक्कीस बाईस के ऊपर आके कैसे टिके? मैं कह रहा हूं 2023 के चुनाव में आपकी 10 सीटें भी नहीं आएगी अगर इतना ही बेहतरीन आप काम कर रहे हो तो। हकीकत को स्वीकार करो, उसके अंदर सुधार करो और फिर आगे बढ़ो। आज Rajasthan के अंदर आपके खुद के विधायक जिस तरीके से संगीन आरोप सरकार के नुमाइंदों के ऊपर लगा रहे हैं, हम तो लगाएंगे जो लगाएंगे, आपके विधायक आपके लगा रहे हैं।
हम्म
और आज जिस तरीके से न्याय प्राप्त करने के लिए खनन माफिया एक तरीके से पूरे Rajasthan में एक गैंग बन चुकी है, किस तरीके से आपके उपखंड अधिकारी के ऊपर हमला करें, तहसीलदार के ऊपर गाड़ी चढ़ा रहे हैं, डिप्टी एसपी के ऊपर फायरिंग कर रहे हैं, जयपुर के अंदर आरटीओ के जब इंस्पेक्टर को कुचल के मार दिया जाता है। आप कहां सरकार की बात कर रहे हो?
यानी आप कह रहे कि विधायकों की नहीं सुनी जा रही, खुद विधायकों की नहीं सुनी जा रही।
कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं है, डर नाम की कोई चीज नहीं है।
रामनारायण जी इस पर जवाब दे दीजिए सर। खुद विधायक शिकायत करते हैं वो नहीं सुन रहे, पुलिसकर्मी कहीं पर अधिकारी नहीं सुन रहे, ये ये आरोप जरूर विपक्ष की तरफ से, ये सवाल बार बार उठाए जाते हैं।
नहीं, ये बात तो आपकी बहुत महत्वपूर्ण बात है। विधायकों की बात सुनी जाती है, यह सही है। कुछ मंत्री ठीक ढंग का व्यवहार नहीं करते, विधायक शिकायत कर रहे हैं, बाकी विधायकों की बात सुनी जाती है।
हम्म।
इतना जरूर है कि पिछली सरकार के द्वारा पुलिस के पुलिस और एक्साइज डिपार्टमेंट और माइनिंग वालों ने जो बंदियां बांधी थी वो कितनी खत्म हुई है, इसको सरकार को ध्यान देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
करप्शन जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं तो पिछली सरकार, बीजेपी की सरकार के समय जो एक्साइज की एक दुकान के पीछे पांच पांच दुकान लगी हुई है, और वह हमने मुख्यमंत्री को लिखा है, मुख्यमंत्री जिसकी जांच कर रहे हैं कि पिछली सरकार ने कैसे कर दिया, क्योंकि कांग्रेस चाहती है कि ये शराब का इतना प्रचलन नहीं हो, दुकानदारों को इतना खुला नहीं दिया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुलिस जिस तरह से पिछली सरकार ने रेती का खुला कारोबार किया वो कैसे रोका जाए, सरकार इस पर बिल्कुल ध्यान दे रही है।
ठीक ठीक है सर।
और ये कथना गलत है कि विधायकों की नहीं सुनी जाती, सुनी जाती।
हरीश जी, हाँ ठीक है हरीश जी, पिछले दो सालों में सरकार को गिराने की साजिशें भी हुई है और अगर आगे भी ऐसे प्रयास जारी रहे तो सरकार की रणनीति क्या होगी इसे लेकर, क्योंकि ये बड़ी चुनौती थी इस बार सरकार के लिए।
हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को देश ने गवर्नेंस के लिए अवसर दिया है और नरेंद्र मोदी जी का ऑफिस, जो पीएमओ का ऑफिस, अमित शाह जी आज गवर्नेंस तो नहीं दे पा रहे हैं, उसके जगह वो अपनी समय और क्षमता जो उनके विपक्ष की सरकारें हैं, जिसमें Rajasthan की सरकार भी है, उसको कैसे टॉपल करे, उसको कैसे गिराए, उसमें प्रयास लगातार कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर ashok gehlot जी के नेतृत्व के अंदर बेहतरीन हमारे पास नेतृत्व है। हर तरह के उनके प्रयास पहले भी विफल रहे हैं, भविष्य में भी विफल रहेंगे।
हम्म।
आज देश की स्थिति क्या हुई? आज आर्थिक तौर के ऊपर जो निर्णय लिए गए हैं, चाहे नोटबंदी के, चाहे जीएसटी के, चाहे कोरोना के संदर्भ में जो निर्णय लिए गए हैं, आज आर्थिक स्थिति बड़ी हम लोगों की चिंताजनक है। मैं मेरा तो मानना है कि आर्थिक आपदा का, वित्तीय आपदा की स्थिति आई हुई है, उसको सुधारने की जगह आज डिप्लोमेटिक <laughs> जगत में भी हम लोगों की यही स्थिति है।
हम्म।
हर जगह, हर क्षेत्र के अंदर हम लोग केंद्र सरकार जो उनका जिम्मेवारी थी उसका निर्वहन नहीं कर रही है। मेरा उन लोगों से भी निवेदन है कि जिसको अवसर आपको लोकतंत्र में मिला उसका अवसर में आप उपयोग करो। ये जो पीएमओ है ये अपने तरह के कॉन्स्पिरेसी सेंटर बना हुआ है, ये गवर्नेंस के लिए नहीं है।
हम्म हम्म।
इसके कारण ही आज देश की ये स्थिति है। कोई भी पैरामीटर्स में देख लो, हमारा पड़ोसी छोटा सा मुल्क बांग्लादेश हमसे तेज रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, वो भी हम लोग देख नहीं पा रहे हैं कि हमारी समय और क्षमता हम लोग कहाँ लगाएं देश की।
ठीक है ऋषि, से लेकर आप पीएमओ स्तर तक बात करें, लेकिन शाले मोहम्मद जी, दो सालों में सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती क्या रही है? उपलब्धियां तो बहुत आपने भी बताई, लेकिन चुनौती क्या रही है और अगले तीन सालों के लिए सरकार के लक्ष्य क्या रहने वाले हैं?
देखो, सबसे पहले दो साल के अंदर जो जिस प्रकार से एक कोरोना महामारी थी, इस महामारी में आम जन को बचाना, उनके लिए अच्छा बेहतर काम करना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी।
हम्म। हम्म।
और जिस प्रकार से बड़े बड़े आंदोलन भी हुए, गुजर आंदोलन में कोई किसी प्रकार का पुलिस का बल नहीं हुआ, उनसे साथ बातचीत बैठ करके टेबल पे बात हुई, उनको भी रास्ता निकाला। उधर आदिवासी इलाके में जिस प्रकार से कुछ लोगों ने इस माहौल बनाया उसको भी हैंडल किया। तो ये तमाम काम मुख्यमंत्री जी ने किए हैं। और विपक्ष ने जिस प्रकार से सरकार को अस्थिर करने का प्रयास किया, उनका भी षड्यंत्र खुले में सामने आ गया।
हम्म। हम्म।
जो लोग सरकार चुनी हुई लोकतंत्र में लोकतंत्र का हत्या करना चाहते थे, उन लोगों के भी चेहरे सामने आए। तो ये काफ़ी चुनौतियाँ थी। उसके बावजूद भी मुख्यमंत्री जी को काम करने का कोरोना काल और तमाम चुनाव भी थे लोकसभा के, निकाय के, पंचायती राज के, उसके बाद भी छः सात महीने काम करने का मौका था और छः सात महीने के अंदर भी मुख्यमंत्री जी ने बहुत अच्छा बेहतर काम किया है।
हम्म।
देखो, जो हमारे यहाँ पार्टी का जो घोषणा पत्र है, उन घोषणा पत्र में जो जनता से जो वादे किए हैं, उन वादों को हंड्रेड परसेंट पूरा करना, किसान हो, मजदूर हो, युवा हो, उनके लिए नई आयाम नौकरियां लेके आना और तमाम Rajasthan में अच्छी व्यवस्थाएं हो, यहाँ की कानून व्यवस्था अच्छी सुदृढ़ हो, किसी प्रकार व्यक्ति को कोई तकलीफ नहीं हो, शिक्षा की व्यवस्था अच्छी हो।
ठीक। हम्म। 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 हम्म।
जिस प्रकार से अभी नए कॉलेज और नए शिक्षण व्यवस्थाएं खुली, नई यूनिवर्सिटी खुल रहे हैं, तो जो Rajasthan के आम जन की भावनाएं हैं उन भावनाओं के साथ काम करके Rajasthan को अच्छा विकास Rajasthan को उसके लिए सरकार काम करेगी।
ठीक है, ठीक है। लेकिन हरीश जी, तीन साल बाद प्रदेश के चुनाव होने, यानी तीन साल अभी और है सरकार के पास, ऐसे में सरकार की प्राथमिकताएं क्या रहेंगी आने वाले तीन सालों के लिए?
एक अच्छा हम लोग गवर्नेंस दे रहे हैं, उसको आगे बढ़ाएंगे।
हम्म।
जो वित्तीय स्थिति में है उस वित्तीय स्थिति के अंदर हम बेहतरीन वित्तीय प्रबंधन कर कर, चाहे पेयजल के संदर्भ में, स्वास्थ्य के संदर्भ में, जो कोरोना का बेहतरीन कार्य स्वास्थ्य के संदर्भ में ashok gehlot जी के नेतृत्व में हुआ, उसको और आगे बढ़ाएंगे हम लोग। शिक्षा के क्षेत्र के अंदर भी हम लोग आगे बढ़ेंगे और सड़कों के अंदर विशेष तौर पर आने वाले समय में हम लोग इस सब कार्य को आगे बढ़ेंगे।
हम्म।
रोजगार के सर्जन ज़्यादा से ज़्यादा कैसे हो, ये नई उद्योग कैसे आई, इन तमाम क्षेत्र के अंदर हम लोग आने वाले तीन वर्षों के अंदर कार्य करेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
दो साल हम लोगों का Rajasthan की जनता की तरफ से बेहतरीन सहयोग मिला। विरोधी विपक्ष विपक्षी हम लोगों को कितना भी वो कोशिश की, पर Rajasthan की जनता का विश्वास ashok gehlot जी के नेतृत्व में जो सरकार है उसके साथ है और भविष्य के तीन साल भी उनके साथ ही रहेंगे और जो चुनाव आएंगे उसके अंदर वो वापस हम लोगों को अवसर देंगे।
हम्म। चलिए ठीक है, चुनौतियां बहुत थी इन दो सालों में, दो साल पूरे हो चुके हैं, तीन साल बाकी। लेकिन गुलाब चंद कटारिया जी, देखिए बहुत सारी खामियां आप लोग को नजर आई, आपने सवाल भी उठाए कि कुछ काम नहीं हुए हैं, दो साल बेमिसाल हम कह ही नहीं सकते, लेकिन क्योंकि सरकार सुझाव भी मांगती है क्या कुछ बेहतर किया जा सकता है, नेता प्रतिपक्ष हैं आप, विपक्ष भी बहुत सवाल उठाता है, क्या सुझाव सरकार के लिए आप देना चाहेंगे?
देखो, सरकार गिराने की बात ये सब लोग रोज करते हैं, पर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि एक खेमे में आपके मुख्यमंत्री थे तो दूसरे खेमे में एक होटल में उप मुख्यमंत्री थे, ये आपके ही पार्टी के थे या मेरे बीजेपी के थे?
जी।
एक फिर आपने कुछ केस दर्ज कराया था सीबीआई में और वो मुकदमा बनाया था, ऐसा हो गया वैसा हो गया, तो आप सरकार चला रहे हो ना, वो मुकदमे कहाँ गए, क्यों दफन हो गए, क्यों रुक गए और उसकी कार्रवाई क्यों नहीं की, जो केवल जनता को दिखाने के लिए कार्य करते हो।
हम्म। हम्म।
और अभी हमारे हरीश जी बता रहे थे कि बांग्लादेश हमसे आगे बढ़ गया।
हम्म।
ईमानदारी से आपके जो भी भाई बहन विदेश में कहीं भी रहते हों, दस लोगों को टेलीफोन उठा के टेलीफोन करके पूछ लो कि भारत के इस प्रधानमंत्री ने दुनिया में हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान के रहने वाले लोगों का मान सम्मान बढ़ाया कि नहीं बढ़ाया, हिंदुस्तान की इज्जत दुनिया में हुई कि नहीं हुई।
हम्म।
दुनिया के देश आज प्रधानमंत्री जी को भी मान करके चलते हैं कि नहीं चलते हैं, ये हाइट हिंदुस्तान की बड़ी कि नहीं बड़ी, बांग्लादेश से तुलना करके आप क्या कहना चाहते हो?
हम्म।
अरे एक तरफ चीन खड़ा है, उसी ताकत से खड़ा है, लेकिन उसको भी भचेड़ा दिया कि नहीं दिया?
हम्म।
ये देश के प्रधानमंत्री ने जिस तरह से तैयारी करके अपने फौज का मॉरल बढ़ाया, इसके कारण से आज दुनिया को लगता है कि हिंदुस्तान भी कोई ताकत है।
हम्म। ठीक है,
आप इन सच्चाई को स्वीकार क्यों नहीं करते हो? केवल कांग्रेस कांग्रेस रट लगा करके अपने पार्टी का आपने सत्यानाश किया, और इसी लाइन पे अगर चलोगे ना तो और इस पार्टी को डुबाओगे। अच्छा सोचो, अच्छा करो और देश को आगे बढ़ाने का प्रयास करो।
विपक्ष साथ है गुलाबचंद जी।
मैं सोचता हूँ केवल इस प्रकार की थोथी बातें में न तो देश का भला न प्रदेश का भला होगा।
चलिए, प्रदेश को आगे बढ़ाने के लिए विपक्ष साथ है, विपक्ष साथ है।
हाँ जी, हमेशा हमने इनको विधानसभा में कोरोना के समय में मैंने चला करके कहा, हम हर समय हर स्थिति में आपके साथ खड़े हैं, इस महामारी में हम दो नहीं हम एक हैं।
हम्म हम्म
ये मेरे वर्डिंग अभी भी नोट होंगे।
हम्म
और जब भी इन्होंने हमसे सहयोग मांगा, हमने पूरा सहयोग किया।
हम्म
और हमारी पार्टी के लोगों ने भोजन पैकेट से लेकर, मैं इनको चुनौती देता हूं, आपकी सारी कांग्रेस पार्टी ने जो किया और जो मेरी पार्टी ने जनता के लिए किया है, चाहे वो पैकेट बांटने का काम किया हो, चाहे हमने उनको जूतियां पहनाई हो, चाहे उनके कैंप लगाए हो, चाहे उनको मेडिकल रेट दी हो, चाहे उनको हमने सुविधा दी, उसका मुकाबला आपकी पार्टी करती है तो आंकड़ों में।
हम्म चलिए सर, क्योंकि वक्त खत्म हो चुका है गुलाबचंद जी, वक्त क्योंकि खत्म हो चुका है, यही डिबेट रोकनी होगी। बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। तो गहलोत सरकार के दो साल पूरे हो गए, अब ये बेमिसाल माने जा रहे उपलब्धियां सरकार गिना रही है, विपक्ष इसे फेल करार दे रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि दो साल बीते हैं, लेकिन आने वाले तीन साल है जिसमें बहुत कुछ है जो सरकार करना चाहेगी। लेकिन इसमें अहम भूमिका विपक्ष की भी है, जब विपक्ष साथ दे, कमियां है तो सुझाव दे, साथ चलकर अगर काम किए जाएंगे तो बेहतर और भी काम हो सकेंगे। तीन साल बहुत होते हैं, कोरोना की वजह से बहुत कुछ है जो कहीं ना कहीं रुक गया था, उस तरह के विकास हो नहीं पाया है, लेकिन दो सौ बावन जिस तरह की सरकार भी दावे कर रही, दो सौ बावन वादे मैनिफेस्टो के पूरे किए गए हैं और आगे भी लगातार विकास की ओर सरकार बढ़ रही है। चलिए इसी के साथ Big Fight Live में आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।